हेलो दोस्तों, welcome to my channel. इस वीडियो में हम करने वाले हैं convolution. convolution क्या होता है? convolution होता है अगर हमें किसी सिस्टम का इम्पल्स रेस्पॉन्स पता है तो हम किसी भी इनपुट के लिए तो आउटपुट फाइंड कर सकते हैं उस सिस्टम का। क्या बताया मैंने? अगर हमें किसी सिस्टम का इम्पल्स रेस्पॉन्स पता है, ये कोई हमने सिस्टम यानी LTI सिस्टम लेना हमें केवल, हमने कोई ये LTI system, LTI मतलब लीनियर टाइम इनवेरिएंट सिस्टम है, उसका हमें अगर इम्पल्स रेस्पॉन्स पता है, इम्पल्स रेस्पॉन्स को रिप्रेजेंट करते हैं हम एच ऑफ टी से, देन अगर हम उस पर फिर कोई भी इनपुट अप्लाई करते हैं डिफरेंट इनपुट्स के लिए, तो हम उस सिस्टम का आउटपुट बता सकते हैं क्या होगा। केवल हमें क्या पता, पता होना चाहिए उसका इम्पल्स रेस्पॉन्स। उसके बाद हम कोई भी इनपुट अप्लाई कर रहे हैं तो हम उस सिस्टम का क्या बता सकते हैं, आउटपुट बता सकते हैं। ठीक है, देखो यहाँ पे एक्स टी क्या है, हमारा इनपुट है, input signal. H of T क्या है, इम्पल्स रेस्पॉन्स। इम्पल्स रेस्पॉन्स यानी <clears throat> किसी उस सिस्टम को, उस सिस्टम का रेस्पॉन्स जब उसको इन, इनपुट इम्पल्स दिया गया हो, ठीक है, यूनिट इम्पल्स दिया गया हो। वाई टी है मेरा आउटपुट सिग्नल, ये याद रखना, ठीक है। LTI linear time invariant system, वो सिस्टम कैसा होना चाहिए, लीनियर और टाइम इनवेरिएंट। देखिए कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं, तो कैलकुलेट कर सकते हैं हम वाई, जो आउटपुट होगा वाई ऑफ टी जो होगा इक्वल होगा किसके, एक्स ऑफ टी, ये जो सिंबल है ये convolution का सिंबल है, H of T equals to integration minus infinity to plus infinity. देखिए टी को रिप्लेस करना है बस टो से, टो एक डमी वेरिएबल है, X of tau H T minus tau D tau, ठीक है। तो इस तरह से हम convolution फाइंड कर सकते हैं। ये किस, इसको और क्या लिख सकते हैं हम, और ऐसे नहीं इसको भी हम लिख सकते हैं minus infinity to plus infinity X T minus tau H of tau D tau, ठीक है। जो, जिस, जो आपको हमें इजी लगेगा हम उसको एच मानेंगे और उसको एक्स मानेंगे, अपनी मर्जी है, किसी को एक्स मान सकते हैं, किसी को भी एच मानेंगे, ठीक है। हमें अगर सिस्टम में नहीं बोला कि ये इम्पल्स रिस्पॉन्स है ये इनपुट है, तो हम उसमें से किसी को एक्स किसी को भी एच मानेंगे, ये फॉर्मूला लगेगा, ठीक है। ये convolution का साइन होता है, ये क्या convolution का साइन, देखिए क्वेश्चन शुरू कर, करते हैं। फाइंड convolution, convolution फाइंड करना हमें। हमें देखा एक्स टी की value H of U of T है और एच ऑफ टी की वैल्यू कितनी है, यू ऑफ टी। यहाँ पे एक्स और एक्स टी और वाई टी दे रखे हैं। हमें देखे क्या क्या चाहिए। किसी को हम यहाँ पे एक्स और एच मान सकते हैं। टी माइनस टो चाहिए है ना, टी माइनस टो कैसे ड्रॉ करेंगे, टो हमारे यहाँ पे वेरिएबल है, टी कांस्टेंट है। यहाँ पे ध्यान देना, टी मेरा क्या है, कांस्टेंट, जब मैं उसको यू, यूज करूंगा, ठीक है। टो क्या है मेरा, डमी वेरिएबल, मतलब जिसके डमी वेरिएबल कहते हैं उसको हटा के बना, जिसके रेस्पेक्ट में हमें करना है इंटीग्रेशन, ठीक है। देखो स्टेप नंबर वन, सबसे पहले टी को रिप्लेस करो, एक्स ऑफ टी देखा दे रखा हमें कितना, यू ऑफ टी, इसको चेंज करना है टी को टो से, एक्स ऑफ टो ये कितना हो जाएगा, यू ऑफ टो, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्या करना, यू ऑफ हमें क्या, क्या करना, यू ऑफ क्या दे रखा हमें, H of T equals to U of T. हमें क्या रिप्लेस कर दें, हमें क्या चाहिए, H of T minus tau. मैं पहले वाला फॉर्मूला लगाता हूँ तो टी माइनस टो <coughs> यानी सॉरी ये इक्वल्स टू होगा यहाँ पे, तो टी को टी माइनस टो से रिप्लेस कर दो तो यू टी माइनस टो हो जाएगा, ठीक है। इन दोनों को, को ग्राफ ड्रॉ करना, उसके बाद क्या कर देना, दोनों की मल्टीप्लाई कर देना। मल्टीप्लाई करके क्या कर देंगे, के, के मल्टीप्लाई मतलब उसका कॉमन एरिया देखना, कॉमन एरिया देखने के बाद क्या कर देंगे, उसका इंटीग्रेशन फाइंड कर देंगे। देखो पहले एक्स ऑफ टो ड्रॉ करो, X of tau U of tau, तो यू ऑफ टो के किस टाइप का दिखेगा, यूनिट इस टाइप का फंक्शन है ये, ठीक है। ये होगा टो, ठीक है। तो यू ऑफ टो बन गया। सेकंड बनाना हमें एस टी माइनस टो, तो सबसे पहले मैं क्या करूंगा, टी माइनस टो को, को इसको मैं कैसे लिख सकता हूँ, यू ऑफ, देखिए टो मेरा वेरिएबल है, टी कांस्टेंट है, टी के रेस्पेक्ट में नहीं बना देना। सेकंड इसको ड्रॉ करो, इसकी, इसकी वैल्यू क्या होगी, यू ऑफ, मैं यहाँ, यहाँ पे ड्रॉ करना शुरू करता हूँ, देखो यहाँ पे ड्रॉ करता हूँ। पहले यू ऑफ टो तो आ चुका हमारा। अगली बार क्या करेंगे, मैं सिस्टम किसी सिग्नल को ड्रॉ करने का बत, बताया था कैसे चलते हैं, राइट टू लेफ्ट। तो पहले मैं क्या करूंगा, टी प्लस टो ड्रॉ करूंगा, यू ऑफ कितना हो जाएगा ये, tau plus T. Tau plus T मतलब एडवांस, सिस्टम को एडवांस करना, एडवांस करना, इसको एडवांस करेंगे मतलब राइट टू लेफ्ट शिफ्ट कर देंगे, ये कितना आ जाएगा, माइनस टी, ठीक है, ये माइनस टी हो जाएगा। नेक्स्ट क्या, क्या, क्या चाहिए मुझे उसका फोल्डेड वर्जन, इसका मैं फोल्डेड वर्जन बनाता हूँ, क्या आएगा, फोल्डेड माइनस टी वाला पॉइंट कहाँ पे चला आएगा, प्लस टी पे, ठीक है। और ये वाले पॉइंट पॉजिटिव वाले पॉइंट है वो किधर आ जाएंगे, नेगेटिव की तरफ, यानी इस टाइप। तो ये क्या आ गया, u of minus tau plus T, ठीक है। अब वैल्यू आ चुकी है। अब देखिए टी कांस्टेंट है, टी की जो वैल्यू हो सकती है पॉजिटिव भी नेगेटिव भी और कुछ भी हो सकती है। अब देखो यहाँ पे ये टी है मेरा, इस टी पे एरिया डिपेंड करेगा जो कॉमन होगा, ठीक है। हमें क्या करना, इन दोनों का मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। इन दोनों का क्या convolution करना है मुझे, यानी इन दोनों का मल्टीप्लाई करना है मुझे। <clears throat> अगर मुझे कॉमन एरिया चाहिए, यहाँ पे देखो अगर मैं टी की वैल्यू जीरो कर दूं, यानी टी को मैंने जीरो कर दिया तो यहाँ पर उठ के आ जाएगा, टी यहाँ अगर जीरो हो तो यहाँ पर उठ के आ जाएगा, तो ये यहाँ से फिर सिग्नल इस टाइप से दिखेगा, है ना, इस टाइप से दिखेगा ना, यानी कैसा दिखेगा। मैं सारे केस बना के दिखाता हूँ सेपरेटली, देखो सेपरेटली दिखाता हूँ। केस नंबर वन, ये यहाँ पर मैंने बना लिया, ठीक है। <clears throat> केस नंबर वन, अगर व्हेन टी अगर जीरो हो, अगर मेरा टी जीरो हो तो मेरा किस टाइप का सिग्नल दिखेगा, ये तो एज इट इज आ जाएगा, ध्यान से देखना। ये सिग्नल यू ऑफ टो तो एज इट इज रहेगा, मुझे मल्टीप्लाई करनी है किसके साथ, अगर मैं टी को जीरो कर देता हूँ यहाँ पे देखिए इस वाले इसमें, इसको जीरो कर दिया मैंने, एक सेकेंड, नेक्स्ट देखो और टी इक्वल्स टू जीरो करो तो ये जीरो यहाँ पर उठ कर आ जाएगा, यानी ये सिग्नल, ये वाला टी यहाँ पर आ गया, ठीक है। तो ये, ये सिग्नल इस टाइप का दिखेगा, ये क्या होगा, यू ऑफ टी को मैंने जीरो कर दिया तो ये कितना रहेगा, यू ऑफ माइनस टू। इन दोनों का मल्टीप्लाई करो, ठीक है, इन दोनों मल्टीप्लाई करो, क्या कॉमन एरिया मिल रहा कहीं पे, ये सिग्नल इस साइड की तरफ है, ये सिग्नल इस साइड की तरफ है, तो वाई ऑफ टी क्या आ गया मेरा, मेरा यहाँ पे कितना आया वो u of tau, tau into u of minus tau कितना हो जाएगा जीरो। अगर मैं इसको फॉर्मूले लगा, लगाऊंगा y of t equals to minus infinity to plus infinity, वो आएगा जीरो इंटू डी टो, तो एरिया कितना आ जाएगा जीरो। तो टी इक्वल्स टू जीरो पे आउटपुट कितना आएगा, जीरो आएगा, ठीक है। Case number two, when t less than zero, अगर टी लेस देन जीरो, ठीक है, अगर टी लेस देन जीरो है, यहाँ पे देखो मैंने जो ड्रॉ करा है यहाँ पे ये <clears throat> यू ऑफ, मैंने टी, अगर टी लेस देन जीरो तो क्या ड्रॉ करना पड़ेगा, यू टी माइनस टू, यहाँ पे मुझे ड्रॉ करना पड़ा टी माइनस टू, तो टी लेस देन जीरो तो मुझे क्या करना पड़ेगा, यू टी तो मुझे पता है यू टू, तो यू टो माइनस टी मुझे ड्रॉ करना पड़ेगा, टी लेस देन जीरो यानी नेगेटिव है, तो देखो अगर नेगेटिव है तो सिग्नल किस, आ, किसकी तरफ शिफ्ट हो जाएगा, राइट की तरफ, है ना। उसके बाद मुझे क्या ले, ले देना है उसका, इसका मुझे क्या ले देना है, यू टी उसका इन्वर्जन कर देना, ठीक है। इसका इन्वर्जन करो, ये कहाँ कहाँ पे है पॉइंट, टी पे, तो अब पॉइंट कहाँ पे आएगा, माइनस टी पे, ठीक है। तो ये कौन सा वो आ गया, u minus tau minus t. देखो ये दो हमारे पास पहला सिग्नल क्या, u of tau, second signal क्या आया, अगर t लेस देन जीरो है, सॉरी टी नेगेटिव है, हाँ नेगेटिव, क्या कॉमन एरिया आ रहा है, ये यहाँ से इस साइड की तरफ जा रहा है, ये इस साइड की तरफ जा रहा है, तो y ऑफ टी के यानी u ऑफ uh, कितना, u of tau into u t minus tau minus t कितना आ गया, जीरो आ गया, यानी y ऑफ टी कितना आ गया, माइनस इन्फिनिटी तो plus infinity, zero d tau zero आ गया for t less than zero, t equals to zero पे जीरो आया, टी लेस देन जीरो पे जीरो आया। नेक्स्ट केस देखते हैं टी ग्रेटर देन जीरो के लिए। अगर टी ग्रेटर देन जीरो है, टी ग्रेटर देन जीरो तो, तो ग्राफ कौन सा बनेगा, ये वाला, है ना। देखो अगर टी ग्रेटर देन जीरो तो ये वाला ग्राफ बनेगा, और ये वाला ग्राफ बनेगा तो ये देखिए कुछ कॉमन है यहाँ पे। अगर मैं इसको ऐसे ऊपर बढ़ाऊं कहाँ तक कॉमन रहेगा, जहां तक ये टी जा रहा तो एरिया कहाँ तक कॉमन रहा, ये जीरो है, ये जीरो, तो एरिया कहाँ से कहाँ तक कॉमन आया हमारा, ये वाला, ये वाला पार्ट, यानी इन दोनों में मल्टीप्लाई करने पे मैं यहाँ पे बनाता हूँ, चलो इस ने, नेक्स्ट पेज पे बना दे रहा हूँ। यहाँ पे देखो किस कौन सा एरिया आएगा कॉमन, ये वाला, यानी ये यही तो एरिया कॉमन है दोनों का। तो रिजल्टेंट सिग्नल जो आएगा वो इस टाइप का होगा, जीरो से लेकर टी, है ना। ये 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 क्या आया, u tau multiply by u minus tau plus t, ठीक है। तो ये हमारा सिग्नल आ गया। तो इस सिग्नल की वैल्यू कितनी है, वन है, उसमें तो यू में तो वन ही रहती है, सब में पता ही है, ठीक है। तो इसकी वैल्यू वन है, तो वाई ऑफ टी क्या आ गया, माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी, हमारे क्या था formula, x tau h t minus tau d tau. हमारा सिग्नल जीरो से टी तक लाई कर रहा है, x tau into u t minus tau की वैल्यू कितनी आई है, वन इंटू डी टो, इसका इंटीग्रेशन करो कितना आएगा, टो, जीरो से लेकर टी, लिमिट लगाई तो आए टी, तो वाई टी हमारा क्या आ गया, टी आ गया, ठीक है। तो वाई टी की वैल्यू आ गई t for t greater than zero. तो अगर हमें कंप्लीट आउटपुट के लिए लिखना तो कैसे लिखेंगे, इसकी वैल्यू टी होगी for t greater than zero के लिए और जीरो होगी for t less than equal to के लिए जीरो, ठीक है। तो आउटपुट जो होगा हमारे सिस्टम का ये आएगा।
ठीक है, y of t क्या आ गया, t for t greater than zero के लिए और zero for t less than zero के लिए। ठीक है, हमें तीनों केस लेने, पॉजिटिव के लिए, नेगेटिव के लिए और जीरो के लिए। I hope ये आपको समझ आया होगा। इस वीडियो में इतना ही। ओके, thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।